लखनों में होने वाले डिफेंस एक्सपो पर आतंग बादियों का साया भी नजर आ रहा है। इसके चलते लखनों की सुरक्ष विस्था पूरी तरह से कड़ी कर दी गई हैं और चपे चपे पर पुलिस पैनाथ है। लखनों में सुरक्ष की तयारे कैसी हैं हमारे समधा आता गगन मिश्था ने इसका जाय सालिया। पांच फर्वे से नौ फर्वे तक लखनों में डिफेंस एक्सपो का आयोजन हो रहा है। इसी के चलते लखनों में साथी साथ पूरी उत्तर प्रदेश में सुरच्छा एजेंसियां सतर रखो चुकी हैं। क्योंकि जो इंपूट मिला है वो काफी चौकाने वाला है। सुरच्छा एजेंसियां को इंपूट मिला है कि करीब 11 आतंकी संगटन कि सदस्यू नेपाल की रास्ते भारत में खासकर उत्तर प्रदेश में एंट्री कर सकते हैं। जिसमें सबसे महत्यपूण नेपाल इसलामिक संग लश्कर तौबा और जैसे महमबद है। इसी के तरते शुरच्छा एजेंसियां इन सभी 11 आतंकी एजेंसियों पर अपनी नजर पैनी गड़ाय हुए है। फिल्हाल सुरच्छा एजेंसियां सतर्क हैं चप्पे चप्पे पर पुलिस दानात है। जितनी भी सुरकारी एजेंसियां हैं चाहिए ATS हो चाहिए ATS हो चाहिए ATS हो NIA हो सब पूरी तरह से कमर कस्टों की हैं क्योंकि कल्पधामंति नरोमोदी लखनों में होंगे और कोई भी नहीं चाहेगा कि कोई अपनी घटना घट चके। कैमा परसन अमीज मिस्रा के साथ गगम मिस्रा, R9 TV, उतरप्रदेश